Brought to you by Probo.
ऐसे ही हाँ और ना का गेम है Probo, the power of yes and no.
The activity on this platform may be habit forming or financially risky. Participate responsibly.
तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका Sports Tak में। और कल हमने देखा कि किस तरह से Bangladesh ने इतिहास रचा था Pakistan को Pakistan की ही सरजमी पर आ, मात देते हुए, और पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि Pakistan को उन्होंने Test series में उन्हीं के घर पर जाकर हराया, 2-0 से जीत हासिल की सीरीज अपने नाम की। और अब सवाल उठता है कि क्या Pakistan अभी भी WTC Final के, आ, WTC के फाइनल में पहुंच सकती है या नहीं पहुंच सकती है। तो इस वीडियो में जानेंगे सारे समीकरण जो कि, आ, हो सकते हैं। और आगे बढ़ने से पहले एक बार आपको फिर से याद दिला दें, अगर आपने अभी तक Probo डाउनलोड नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाइए, क्लिक करिए, Probo को डाउनलोड करिए, आसान सवालों के जवाब दीजिए, क्योंकि Bangladesh का Pakistan दौरा खत्म हो चुका है, Bangladesh अब India आने वाली है और सवाल यही होगा कि क्या India बा-, Bangladesh को हरा पाएगी या नहीं। येस और नो में जवाब दीजिए और जीतिए आसान से, आ, जीतिए बहुत सारे प्राइजेस। और जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ, अपने ओपिनियंस जो हैं आप फ्री में मत दीजिएगा, उनको वेस्ट मत होने दीजिए, सही जगह पे इस्तेमाल करिए। सही जगह क्या है? Probo है। तो चलिए वापस आते हैं Pakistan Cricket पर। और Pakistan क्या अभी भी WTC Final तक पहुंच सकता है, नहीं पहुंच सकता है, और अभी कितने मैचेस जो हैं Pakistan को खेलने बाकी हैं और क्या कुछ करना होगा। इसके अलावा India टॉप पर है, अभी WTC पॉइंट्स टेबल का सूरत हाल क्या है वो भी बताएंगे, India के कितने मैचेस खेलने बाकी हैं वो भी बताएंगे, ऑस्ट्रेलिया क्योंकि नंबर 2 पर है उनको क्या, आ, कुछ करना होगा वो भी बताएंगे। सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं WTC पॉइंट्स टेबल किस तरह से India अभी भी नंबर 1 पोजीशन पर है। 9 मैचेस खेले हैं और 2 में, आ, हार मिली है, 6 में जीत मिली है, एक ड्रॉ है, तो 74 पॉइंट्स के साथ नंबर 1 पोजीशन पे है। और नंबर 2 पर है ऑस्ट्रेलिया, नंबर 3 पे है न्यूजीलैंड, नंबर 4 जी हाँ Bangladesh इस सीरीज जीत के बदौलत नंबर 4 पर आ चुकी है। और आप देख सकते हैं Pakistan जो है 8वें पोजीशन पर है, वेस्ट इंडीज से ऊपर। 7 मैचेस में 2 मैचेस जीते हैं, 5 हारे हैं। और आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो उनके डिडक्शंस भी हैं, 8 पॉइंट्स के डिडक्शंस हैं और 16 पॉइंट्स उनके नाम हैं। तो अब आप, अ, देखिए कि कौन-कौन से मैचेस सीरीज, अ, Pakistan को खेलने बाकी हैं, आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। अभी फिलहाल जो है England, अ, जो है Pakistan जाएगी और इसके अलावा आपको अपने स्क्रीन पे देखिए कि Pakistan जो है England को होस्ट करेगा 3 Test series के लिए अक्टूबर 7 तारीख से अक्टूबर 24 तारीख तक। इसके अलावा दिसंबर 8 से जनवरी 3 तक Pakistan जो है साउथ अफ्रीका का दौरा करेगा, जहां पर 3 टी ट्वेंटी आई, 3 O D और दो टेस्ट खेले जाएंगे। वेस्ट इंडीज फिर उसके बाद जो है विजिट करेगा Pakistan को दो Test series के लिए जनवरी 16 से जनवरी 24 के बीच में। अब ये हमने बताया कि अपकमिंग टेस्ट मैचेस जो हैं WTC Final के लिए Pakistan के मैचेस होंगे। अब क्या आउटसाइड चांसेस हैं Pakistan के, किस तरह वो WTC Final में पहुंच सकते हैं वो देखिए। अगर Pakistan England को तीन शून्य से हराता है, अगर Pakistan साउथ अफ्रीका को दो शून्य से हराता है, अगर Pakistan वेस्ट इंडीज को दो शून्य से हराता है, लेकिन पूरे मैचेस जीतने के बाद, सारी सीरीज को अच्छी तरह से जीतने के बाद ऑस्ट्रेलिया को अपने चार मैचेस सात में से गंवाने होंगे तो ही Pakistan आगे बढ़ पाएगा। फाइनल की राह आसान नहीं है Pakistan के लिए। ये आपको बता दें कि ये आउटसाइड चांसेस हैं Pakistan के लिए। ऐसा अगर कर पाती है Pakistan तो नंबर दो पे पोजीशन पे पहुंच जाएगी। नंबर वन पर अभी फिलहाल India है, तो सारे समीकरण अगर सही बैठते हैं तो India Pakistan का WTC Final हो सकता है। लेकिन अब आपको दिखाते हैं कि India के मैचेस कितने बाकी हैं। आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि India अभी फिलहाल पॉइंट्स टेबल के टॉप पर है। India को दस मैचेस खेले हैं, जिसमें से Bangladesh के खिलाफ तीन टेस्ट हैं। आपको बता दें उन्नीस तारीख से उसकी शुरुआत होगी जब Bangladesh India आएगी। उसके बाद India को न्यूजीलैंड के खिलाफ खेलना है दो टेस्ट। उसके बाद India ऑस्ट्रेलिया का दौरा करेगी बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के लिए, जहां पर पांच टेस्ट मैचेस खेलती नजर आएगी टीम India. अगर India पांच मैचेस जीती है इन दस में से तो वो फाइनल तक पहुंच जाएगी। अब ऑस्ट्रेलिया के मैचेस देखते हैं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया नंबर दो पे है फिलहाल। आप देखिए कि ऑस्ट्रेलिया जो है अभी फिलहाल दूसरे पोजीशन पर है। ऑस्ट्रेलिया को सात मैचेस खेले हैं, ऑस्ट्रेलिया को India से खेलना है पांच टेस्ट मैचेस, उसके बाद श्रीलंका से दो टेस्ट मैच खेलने हैं और ऑस्ट्रेलिया को अपने चार मैचेस जीतने होंगे फाइनल में पहुंचने तक। अगर ऑस्ट्रेलिया चार मैचेस नहीं जीत पाती है और Pakistan जो है अपने सारे मैचेस जीत लेती है, यानी कि तीन दो दो, तो फिर Pakistan के लिए चीज़ें आसान हो जाएंगी और ऑस्ट्रेलिया की जगह Pakistan नंबर दो पोजीशन पर जाएंगी। और India अगर अपने पांच मैचेस जीत जाती है, India नंबर वन रहेगी। तो अगर सारे समीकरण सही बैठते हैं तो India और Pakistan आपको WTC Final खेलते नजर आ सकते हैं। लेकिन जैसे कि मैंने कहा, ये सारे समीकरण सही बैठने चाहिए, तब जाकर Pakistan को फायदा हो सकता है। अगर आपने Pakistan और Bangladesh का मैच मिस किया है तो बिल्कुल भी चिंता मत करिए, आप उस मैच का हाईलाइट देख सकते हैं Sports Tak ऐप पर। और सारे मैचेस, चाहे वो यूएस ओपन हो, चाहे वो दिल्ली प्रीमियर लीग हो, चाहे वो पैरालंपिक्स में India की शानदार प्रदर्शन हो, हर एक सीरीज़ का सारा हाईलाइट आपके पास हमारे ऐप पर अवेलेबल है, तो हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ पे आप सब कुछ देख सकते हैं। इसके अलावा the Sports Tak dot com पर भी जाकर सारी चीज़ें देख सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, फेसबुक पेज को भी लाइक कर लीजिए। धन्यवाद।